हेलो एवरीवन, मैं doctor Anuj Kumar, assistant professor in mathematics department. Student, last की टू वीडियोस में हमने DN form, disjunctive normal form, जिसको हम एसओपी फॉर्म भी कहते हैं, सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, ये हमने डिस्कस किया था। एक वीडियो में मैंने डिस्कस किया है <clears throat> सीएन फॉर्म या कंजक्टिव नॉर्मल फॉर्म, जिसको हम पीओएस यानी कि प्रोडक्ट ऑफ सम फॉर्म भी कहते हैं, जिसमें मैंने मिन टर्म मैक्स टर्म को भी एक्सप्लेन किया था। तो उन्हीं दोनों लेक्चर को यूज़ करते हुए अब हम मिनिमाइज़ करना सीखेंगे बुलियन फंक्शंस को by the K map, Karnaugh map, है ना। तो k-Map हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में इससे क्वेश्चन भी पूछा जाता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि <clears throat> इसमें से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे karnaugh map, जिसको आप k-Map भी कहते हैं, या मैप मेथड, जिससे हम बुलियन फंक्शन या Boolean Expression जिसको हम कहते हैं, बुलियन पॉलिनोमियल जिसको हम कहते हैं, उसको मिनिमाइज करना सीखेंगे। मतलब एक एक्सटेंडेड फॉर्म में हमें बुलियन फंक्शन दिया होगा और k-Map के द्वारा हम उसको मिनिमाइज फॉर्म में कन्वर्ट कर सकती है। ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में जो हम k-Map के क्वेश्चंस करेंगे वो हम एसओपी फॉर्म के करेंगे। एसओपी मतलब सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, है ना, जिसको हम डीएन फॉर्म भी कहते हैं, डिसजक्टिव नॉर्मल फॉर्म। ठीक है, और आज का लेक्चर हमारा नेक्स्ट लेक्चर में भी यूज़ होगा, क्योंकि आज तो केवल मैं आपको k-Map को और k-Map के जो दो तीन चार वेरिएबल के क्वेश्चन होते हैं उनको करना सिखाऊंगा। फिर कुछ स्पेशल क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। k-Map हम एसओपी फॉर्म के लिए पढ़ने वाले हैं। एसओपी फॉर्म को फिर से थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ, है ना। एसओपी फॉर्म को हम सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म भी कहते हैं, ठीक है, और इसी को हम डीएन फॉर्म कहते हैं, जिसको हम डिसजक्टिव नॉर्मल फॉर्म भी कहते हैं, और इसको हम sum of min terms expression भी कहते हैं। इसमें हम मिन टर्म्स का एक्सप्रेशन करते हैं, है ना, मिन टर्म का सम करते हैं, इसलिए इसको सम ऑफ मिन टर्म भी कहा जाता है। मिन टर्म जिसमें हम वेरिएबल्स की प्रोडक्ट करते हैं। अगर तीन वेरिएबल का कोई फंक्शन है, मान लो हमारे पास एक्स वाई जेड का, तो उसकी मिन टर्म हम निकाल सकते हैं। तीन वेरिएबल की प्रोडक्ट हमें लिखनी होती है, है ना, और एलिमेंट्स हम कंप्लीमेंट भी ले सकते हैं या सेम एलिमेंट भी ले सकते हैं। इसमें ध्यान रखना, अगर तीन वेरिएबल का फंक्शन है तो उसकी मिन टर्म में तीन तीन ही वेरिएबल आपको दिखाई देंगे, X Y Z, X Y Z और एक्स वाई जेड। ये इसकी पहचान है। तो ये मिन टर्म है किसमें, एक्स वाई जेड में। और अगर हम इनका सम कर देते हैं मिन टर्म्स का, ठीक है, तो वही हमारी सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म कहलाती है। प्रोडक्ट क्यों कहते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर वेरिएबल्स की प्रोडक्ट की है और बाद में फिर हमने सम किया है, इसलिए सम ऑफ प्रोडक्ट कहते हैं, जिसको डिसजक्टिव नॉर्मल फॉर्म भी कहते हैं। तो इस तरह के एक्सप्रेशंस को लेते हुए हम आज k-Map से इस, इसको मिनिमाइज करना सीखेंगे, है ना। कोई आपको बुलियन फंक्शन दिया होगा जो कि डी एन फॉर्म या सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म में होगा, एस ओ पी फॉर्म में, जिसको हम k-Map से मिनिमाइज करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं k-Map। Karnaugh Map होती क्या है पहले ये जान लेते हैं। देखो ये जो आपको मैंने सी एन फॉर्म बताई है, एस ओ पी फॉर्म, इसको हमने टेबल की फॉर्म में भी सॉल्व करना सीखा है, है ना, ट्रूथ टेबल से। लास्ट की वीडियोज में देखेंगे मैंने इनको ट्रूथ टेबल की फॉर्म में भी सॉल्व करना सिखाया है। उसी, उन्हीं क्वेश्चंस को आप मिनिमाइज कर सकते हैं, है ना, बाय द k-Map. और k-Map करता क्या है, पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन देता है, ठीक है, किसकी, जो ट्रूथ टेबल आप बनाते हैं किसी बुलियन फंक्शन के लिए। और किसके लिए यूज होता है, बुलियन फंक्शन को मिनिमाइज, मिनिमल फॉर्म में लाने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। ये डेफिनेशन मैंने लिखी हुई है यहाँ पर, the K map is a pictorial representation of truth table. जो ट्रूथ टेबल हमने सीखी है लास्ट वीडियोस में, उसकी पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन होती है ऑफ बुलियन फंक्शंस, किसी भी बुलियन फंक्शन के लिए, and use to minimise the Boolean functions. और इसको यूज किसके लिए करते हैं हम, फंक्शन को मिनिमल फॉर्म या मिनिमाइज फॉर्म में लिखने के लिए इसको हम यूज करते हैं k-Map को। तो ये तो हो गई k-Map की डेफिनेशन कि एक पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन होती है ट्रूथ टेबल की। अब k-Map के कुछ इंपॉर्टेंट रूल है जिनको जानना जरूरी है। अगर ये रूल्स आपको आ गए तो बहुत ईजिली आप k-Map का क्वेश्चन कर पाएंगे। सबसे पहला रूल इसमें जो हम पिक्चर, पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन करते हैं ट्रूथ टेबल की, वो मैट्रिक्स फॉर्म में करते हैं, k-Map की मैट्रिक्स फॉर्म में, है ना। और वहाँ पर जो मैट्रिक्स होती है उसमें कुछ सेल्स होंगे और वो सेल्स कितने होंगे वो जान लेते हैं पहले, है ना। तो यहाँ पर मैंने नोट में बताया है k-Map मैट्रिक्स जो हम बनाते हैं कंटेन्स टू की पावर एन सेल्स। k-Map में जो हम मैट्रिक्स बनाएंगे वो टू की पावर एन सेल्स होंगे, हम रखेगा हमेशा, है ना। और एन क्या होगा हमारा, नंबर ऑफ टोटल वेरिएबल, जितने नंबर ऑफ वेरिएबल्स होंगे वही हमारे एन होगा। और यहाँ पर आप एन की वैल्यू रख करके आप किसी भी फंक्शन के लिए जान सकते हैं, जितने उसमें नंबर ऑफ वेरिएबल होंगे वो यहाँ पर पुट करने हैं। और किसी भी फंक्शन के लिए आप जान सकते हैं कि उसके k-Map में जो मैट्रिक्स बनेगी उसमें कितने सेल होंगे। टू की पावर एन इसका फॉर्मूला होता है। फॉर एग्जाम्पल्स मैंने टू वेरिएबल्स लिए, है ना, टू वेरिएबल्स लिए मैंने, एक लिया एक्स और एक लिया वाई। टू वेरिएबल्स अगर लेते हैं एक्स और वाई, तो इसके लिए हम जो k-Map की मैट्रिक्स बनाएंगे उसमें कितने सेल होंगे, तो बाय द फॉर्मूला, अगर फॉर्मूला यूज़ करें हम तो इसमें टू की पावर, क्योंकि एन की वैल्यू टू हो जाएगी, दो वेरिएबल यहाँ पर है, तो एन की वैल्यू टू रखने पर टू की पावर टू सेल होंगे, यानी कि फोर सेल हमारे टोटल मैट्रिक्स में होंगे k-Map की। अब देखो टू वेरिएबल के लिए जो हमारी k-Map की मैट्रिक्स बनती है वो मैट्रिक्स कैसे बनती है। दो तरीके होते हैं मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करने के। k-Map मैट्रिक्स, आज की इस वीडियो में हम एक तरीका जो फर्स्ट वाला होगा उसको यूज़ करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम जो सेकंड वाला पोर्शन है, सेकंड वाला जो तरीका है रिप्रेजेंट करने का, उसको यूज़ करेंगे। दोनों सेम ही होते हैं, बस थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है। तो k-Map के अगर आपको दो वेरिएबल की मैट्रिक्स बनानी है तो ऊपर हम लिख लेते हैं एक्स वेरिएबल और नीचे हम लिख लेंगे वाई वेरिएबल, या फिर इसको आप चेंज भी कर सकते हैं, है ना, इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। नीचे हम लिख लेंगे एक्स वेरिएबल और ऊपर हम लिख लेंगे वाई वेरिएबल, ठीक है। अब चूंकि आप जानते हैं कि जो एक्स और वाई हमारे लॉजिकल वेरिएबल है, ठीक है, वो एक्स अगर हमारा वेरिएबल है तो ट्रू वैल्यू लेगा वो वन और फॉल्स वैल्यू लेगा वो जीरो। तो इसका मतलब अगर एक्स वन वैल्यू लेता है जो कि ट्रू वैल्यू होगी तो एक्स डैश क्या वैल्यू लेगा, जीरो। ये आपका बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, कोई भी वेरिएबल जीरो वन में वर्क करता है। One for the true value, zero for the false value, जिसको हम एक्स के कंप्लीमेंट या एक्स डैश से भी लिखते हैं। तो दोनों वैल्यूज हमें लिखनी है इस तरीके से। यहाँ पर देखिए जरा, जिधर ऊपर वाई वेरिएबल है इनपुट हमारा, तो वाई डैश पहले लिखेंगे फिर वाई लिखेंगे। नीचे हमारा एक्स वेरिएबल है तो एक्स डैश पहले लिखेंगे फिर एक्स लिखेंगे। ओके, तो अगर हम यहाँ पर इस तरीके से लिखते हैं तो ये हमारे चार सेल रखेगा, चार सेल हमने बनाए हैं इस तरीके से, है ना। और होता क्या है ये, जिसमें एंट्रीज आएगी भाई एक्स डैश की मल्टीप्लाई वाई डैश के साथ करने पर यहाँ पर एक्स डैश वाई डैश के लिए सेल बनेगा। मतलब जो भी एक्स डैश वाई डैश की वैल्यू होगी वो आपको यहाँ पर पुट करनी होगी in the form of one, है ना। फिर एक्स डैश की वाई के साथ मल्टीप्लाई करने पर ये सेल रिप्रेजेंट करेगा एक्स डैश वाई को। नेक्स्ट फिर एक्स की वाई डैश के साथ मल्टीप्लाई करने पर ये सेल रिप्रेजेंट करेगा एक्स वाई डैश को। फिर एक्स की मल्टीप्लाई वाई के साथ करने पर ये रिप्रेजेंट करेगा एक्स वाई को। तो इन वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट करेगा ये हमारा फोर सेल्स, है ना। और ये हमारा टू वेरिएबल्स के लिए k-Map मैट्रिक्स का काम करेगा। अब इसी को हम दूसरी फॉर्म में भी लिख देते हैं, है ना। वो फॉर्म क्या होती है, ऊपर एक्स इनपुट वेरिएबल, दूसरा वाई वेरिएबल। तो उसको कभी-कभी हम जीरो और वन की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि आप जानते हैं कि जो एक्स वेरिएबल है ट्रू वैल्यू के लिए वन और एक्स डैश जो कि फॉल्स वैल्यू के लिए हमारी जीरो वैल्यू होती है। तो जीरो वन की फॉर्म में भी इस मैट्रिक्स को बना सकते हैं। तो वाई डैश के लिए मैंने जीरो यूज़ किया, है ना, और वाई के लिए मैंने वन, ऐसे ही एक्स डैश के लिए मैंने जीरो यूज़ किया और एक्स के लिए वन, ठीक है। तो जीरो वन में भी हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से जो लेफ्ट में मैंने बताया है इस फॉर्म में भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। बस इसमें ध्यान रखना है आपको कि डैश के लिए यानी कि कंप्लीमेंट के लिए हम जीरो और एज यूजुअल वैल्यू के लिए हम वन यूज़ करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया एक्स की वैल्यू वन ट्रू वैल्यू के लिए, एक्स डैश जो एक्स का कंप्लीमेंट होता है वो zero for the false value. तो और कोई वेरिएबल है तो जीरो वन में ही वो वैल्यू लेगा।
अब बात करते हैं, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में भी काफ़ी हेल्पफुल होगा, कभी-कभी क्वेश्चंस में हमें सेल्स के नंबर दिए होते हैं तो उसकी नंबरिंग क्या होगी। तो ये जो हमारा पहला सेल है, अगर हम इसकी नंबरिंग की बात करें तो उसको जीरो, जीरो सेल कहते हैं, कहते हैं, जिसको हम सफिक्स में लिख सकते हैं इस तरीके से। इसका मतलब जीरो नंबर का ये सेल है, ये वन नंबर का सेल है, ठीक है ना। और फिर हमारा होता है टू नंबर का सेल और लास्ट में आता है थ्री नंबर का सेल। तो इस तरीके से हम इसकी नंबरिंग करते हैं जीरो वन टू थ्री, ओके। <clears throat> तो जब भी हमारा टू वेरिएबल्स का क्वेश्चन आएगा, अगर आपको नंबरिंग, नंबरिंग की फॉर्म में फंक्शन दिया है तो आप इस तरीके से सेल में यहाँ पर वैल्यू डालेंगे जीरो वन टू थ्री, ये हमारी इसकी नंबरिंग होती है। तो ये मैंने दो वेरिएबल के लिए आपको k-Map की मैट्रिक्स बनानी सिखाई। अब ऐसे ही आप तीन वेरिएबल के लिए भी मैट्रिक्स बना सकते हो। तीन वेरिएबल है तो टू की पावर थ्री, यानी कि टोटल हमारे आठ सेल्स होंगे, ठीक है। टोटल हमारे कितने सेल्स होंगे, आठ सेल्स होंगे। और चूंकि तीन वेरिएबल है तो एक तरफ हम लिखेंगे इस तरीके से, फिर से लिख के दिखाता हूँ, एक तरफ लिखेंगे हम यहाँ पर x और दूसरी तरफ लिखेंगे वाई जेड, ठीक है। तो एक्स वाई जेड हम तीन वेरिएबल इस तरीके से इन्वॉल्व कराते हैं। और ये आठ सेल मैंने दो फॉर्म में इसको बताने वाला हूँ, एक जीरो वन की फॉर्म में और एक एक्स वाई जेड की फॉर्म में। तो अगर एक्स है तो ये हमारा एक्स डैश और एक्स वैल्यू लेगा, और अगर वाई है तो Y dash Z dash value लेगा, फिर वाई डैश जेड वैल्यू लेगा, फिर ये हमारा वैल्यू लेगा वाई जेड डैश। लेकिन मैंने वाई जेड डैश को आगे लिखा है, वाई जेड डैश को मैंने एक सेल छोड़ करके आगे लिखा है, इसी वजह से इसकी जो सेल की नंबरिंग है वो भी चेंज हो जाएगी, ये ध्यान रखना है आपको। फिर से बताता हूँ, पहली वैल्यू होगी हमारी वाई डैश जेड डैश, दूसरी वैल्यू होगी वाई डैश जेड, तीसरी वैल्यू होगी वाई जेड डैश। लेकिन वाई जेड डैश को मैंने सबसे लास्ट में लिखा है, सबसे लास्ट वाले सेल में एक सेल का गैप दिया है। इसी सेल के गैप की वजह से हम इसकी जो सेल की नंबरिंग होगी उसमें भी चेंज आएगा, ये ध्यान रखना है आपको। और लास्ट में हमारी वैल्यू मिलेगी वाई जेड, ठीक है। तो ये जो है हमारी वैल्यूज इसी फॉर्म में अगर आप रखेंगे तो नेक्स्ट वीडियो भी आपको अच्छे से समझ में आएगी और उसके क्वेश्चंस भी बहुत ईजिली कर पाएंगे। जिस फॉर्म में मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको k-Map के क्वेश्चन, उसी फॉर्म में आपको वहाँ पर करने हैं। और ये जो मैंने बताया कि पहले वाई डैश जेड डैश लिखना है, ये आपको इसी तरीके से लिखना होगा जो मैंने पेयरिंग करके लिखी है, क्योंकि आपको मैंने बताया कि मैंने यहाँ पर वाई जेड को पहले लिखा है और वाई जेड डैश को मैंने लास्ट में वैल्यू लिखी है, तो इसी वजह से सेल की नंबरिंग भी बदल जाती है, है ना। ये जो हमारा पहला सेल होता है इसको हम जीरो सेल बोलेंगे, इसको हम वन सेल बोलेंगे, और टू हम इसको बोलेंगे, और थ्री हम इसको बोलेंगे। ये ध्यान रखना है क्योंकि मैंने एक सेल का गैप देकर उसको लिखा था तो सेल की नंबरिंग बदलेगी। ऐसे ही नीचे इसको हम फोर्थ सेल बोलेंगे, इसको फिफ्थ बोलेंगे, और लास्ट वाले को सिक्स्थ बोलेंगे, और इसको हम सेवेंथ सेल बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सेल की नंबरिंग याद रखनी है। और इसमें वैल्यू कौन कौन सी जाएगी हमारी, है ना, इसमें वैल्यू कौन कौन सी जाएगी ये भी समझिए। <clears throat> वैल्यू जाएगी, मल्टीप्लिकेशन आपको सिंपली करनी है। लेफ्ट वाले जो रो में आपको वेरिएबल लिखा गया है उस वेरिएबल की मल्टीप्लिकेशन करनी है किसके साथ में, ये जो ऊपर हमारे कॉलम वाइज हमने वेरिएबल्स लिखे उनके साथ में। जैसे कि X dash Y Z dash के साथ मल्टीप्लाई करके X dash Y dash Z dash के लिए सेल बनेगा, फिर आगे X dash Y dash Z मिलेगा, फिर आगे एक्स डैश वाई जेड मिलेगा, फिर आगे आपको X dash Y Z dash मिलेगा, यहाँ पर X Y dash Z dash, X Y dash Z और X Y Z and finally X Y Z dash. तो ये जो सेल्स है ये इन मल्टीप्लिकेशन को डिनोट करते हैं, ठीक है। ये जो हमारे सेल्स होंगे इन मल्टीप्लिकेशन को डिनोट करेंगे, ये हमेशा ध्यान रखना है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि एक्स और वाई जेड ये हमारे सभी के सभी लॉजिकल वेरिएबल है, तो ये जीरो वन की फॉर्म में भी लिखे जा सकते हैं। किस फॉर्म में? एक्स की वैल्यू हम जीरो दे सकते हैं, वन दे सकते हैं। ऐसे ही वाई जेड की value zero zero, Y dash Z dash की वैल्यू, क्योंकि आप जानते हैं जस्ट ऊपर भी मैंने बताया है कि एक्स जो है वो ट्रू वैल्यू वन लेगा, एक्स डैश जो है वो फॉल्स वैल्यू जीरो लेगा। तो वाई डैश जेड डैश की जगह पे हम जीरो जीरो लिख सकते हैं, फिर वाई डैश जेड को हम जीरो वन लिख सकते हैं, फिर वाई जेड को हम वन वन लिख सकते हैं, वाई जेड डैश को हम वन जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। और नंबरिंग सेल की आप याद रखेंगे क्योंकि जो हम पेयरिंग है वो एक आगे पीछे करके लिखते हैं, क्योंकि इसी से क्वेश्चंस आपके सॉल्व होंगे। तो ये जीरो सेल होगा, ये वन होगा, लास्ट वाला टू और थ्री हमें पहले लिखना है। फिर ऐसे ये फोर्थ, ये फिफ्थ, लास्ट वाला सिक्स्थ और ये सेवेंथ होगा। तो सेल की नंबरिंग आप याद रखें, ठीक है। तो ये हमारा तीन वेरिएबल्स के लिए होगा जिसमें आठ सेल्स होते हैं और इस तरीके से वैल्यू रिप्रेजेंट इसमें होती है। ऐसे ही हम चार वेरिएबल्स के लिए भी बना सकते हैं, ठीक है ना। चार वेरिएबल्स है तो टू की पावर फोर यानी कि टोटल ये सिक्सटीन सेल्स रखेगा। अब इसमें हम लिखते कैसे हैं, है ना। इसमें हम लिखेंगे एक्स वाई इनपुट नीचे की साइड में और fourth third fourth variable Z W माना है तो जेड डब्ल्यू हमारा ऊपर की साइड में, ठीक है। लिखने का तरीका वही है कि पहले हम जेड डैश डब्ल्यू डैश लिखेंगे, जेड डैश डब्ल्यू लिखेंगे, फिर आता है हमारा जेड डब्ल्यू डैश जिसको मैंने एक छोड़ करके लिखा है, इसको एक छोड़ करके हमने लिखा है इसलिए इसकी नंबरिंग बदलेगी, और जो जेड डब्ल्यू है इसको मैंने बीच में लिखा है तो नंबरिंग बदल जाएगी, है ना। ये हमारा जीरोथ होगा, ये वन होगा, ये टू होगा और ये थ्री हो जाएगा, क्योंकि हमने एक छोड़ करके लिख दिया था उसको, इसलिए इसकी सेल की नंबरिंग बदलेगी।
ऐसे ही हम लेफ्ट साइड में भी लिख सकते हैं X dash Y dash X dash Y, और एक सेल छोड़ करके मैंने लिखा है एक्स वाई डैश और फिर एक्स वाई को मैंने बीच में डाला है, ठीक है। तो इसकी इधर की साइड में भी नंबरिंग बदलेगी, है ना। तो ये हमारा जीरो वन टू सेल होगा, zero one three two cell होगा, फिर यहाँ पर जाएगा हमारा फोर फाइव सिक्स लास्ट में सेवन यहाँ पर, है ना। ऐसे ही जो, क्योंकि हमने कॉलम वाइज भी चेंज किया है तो कॉलम में भी नंबरिंग बदलेगी। तो यहाँ पर हमारा जाएगा एट नाइन टेन इलेवन और मिडिल में हमारा जाएगा ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन। तो ये सेल की नंबरिंग आप बहुत ध्यान से समझ लीजिए जैसे मैंने बताया, क्योंकि हम एक आगे पीछे करके लिखते हैं इसलिए सेल की नंबरिंग बदलती है। और आगे जब क्वेश्चन आएगा नेक्स्ट वीडियो में तो उसमें इस तरीके से दिया होगा कि F of zero one two three इस तरीके से दिया होगा, है ना। तो उसका मतलब वो सेल की नंबरिंग है, है ना, वो सेल की नंबरिंग होगी। तो सेल की नंबरिंग आपको ये माइंड में सेट कर लेनी है जो मैंने आपको बताई है, ठीक है। अगर आपके माइंड में सेट हो गई तो हमारा काम ईजी हो जाएगा। और इसी को हम जीरो वन की फॉर्म में भी बना सकते हैं। <clears throat> ये एक्स वाई और ये जेड डब्ल्यू। आप जानते हैं एक्स डैश को हम जीरो के लिए और एक्स के लिए हम वन यूज़ करते हैं। ये एक वेरिएबल के लिए बताया मैंने, ऐसे ही वाई जेड के लिए भी होगा, डब्ल्यू के लिए भी होगा। तो यहाँ पर एक्स डैश वाई डैश की जगह पर हम जीरो जीरो लिख देंगे, एक्स डैश वाई की जगह पर जीरो वन, ठीक है, और एक्स वाई डैश की जगह पर वन जीरो जो कि लास्ट में लिखा है हमने, और एक्स वाई की जगह पर वन वन। ऐसी जेड डैश डब्ल्यू डैश के लिए zero zero, Z dash W के लिए जीरो वन और वन जीरो को लास्ट में लिखा है, और जेड डब्ल्यू के लिए वन वन, ठीक है। क्योंकि पेयरिंग हमने लास्ट वाले के लिए थोड़ा सा चेंज किया है इसलिए हमारे सेल के नंबर बदल जाते हैं। ओके, सेल की नंबरिंग कैसे होगी, जीरो वन टू थ्री, फिर फोर फाइव सिक्स सेवन, फिर हमारा एट नाइन टेन इलेवन, फिर हमारा ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन। तो ये हमारी सेल की नंबरिंग होगी। फोर बाई फोर की मैट्रिक्स बनती है हमारी, किसके लिए, यदि चार वेरिएबल्स हो तो। तो ये मैट्रिक्स बनाने वाला कंसेप्ट आपको अच्छे से आना चाहिए, है ना। सेल की नंबरिंग जो मैंने आपको बनानी सिखाई है, ये सेल की नंबरिंग आपको अच्छे से आ जाए तो k map is nothing. Okay, चार से ज़्यादा वेरिएबल के क्वेश्चन आते नहीं है तो चार तक ही बताऊंगा फिलहाल मैं। <clears throat> अब ये तो हो गई हमने सेल को रिप्रेजेंट करने की उसकी नंबरिंग और कितने वेरिएबल्स में कितने बाई कितने की मैट्रिक्स बनती है, वो चीज़ें मैंने डिस्कस की।
अब यहाँ पर हम S O P sum of product form या डिजक्टिव नॉर्मल फॉर्म के लिए k-Map का जो हमारा वर्किंग रूल होगा, क्योंकि टेबल बनाने के बाद हमें करना क्या होता है, किस तरीके से हम अपने पॉलिनोमियल को या फंक्शन को मिनिमाइज कर सकते हैं, वो एक वर्किंग रूल पर चलता है, है ना। वो वर्किंग रूल वैसे तो क्वेश्चन से ही क्लियर होगा, लेकिन क्वेश्चन करने के बाद जब आप इस वर्किंग रूल को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वा-, वास्तव में जो हमारा वर्किंग रूल है बिल्कुल हर एक स्टेप जो है क्वेश्चन से मैच होती है। तो स्टेप नंबर वन, वर्किंग रूल में स्टेप नंबर वन, स्टेप वन में हमें करना क्या होता है, जो ऊपर मैंने सिखाया है, write the matrix according to the number of variables. ठीक है, जितने नंबर ऑफ वेरिएबल्स है उसी के अकॉर्डिंग आपको मैट्रिक्स बना देनी है। टू के लिए भी मैंने बता दी, थ्री के लिए बताई, फोर के लिए बताई। नंबर ऑफ सेल्स उसमें जो नंबरिंग होती है सेल्स की वो भी मैंने डिस्कस की, वो आपको माइंड में सेट कर लेना है। तो पहली स्टेप में हमारी बनती है मैट्रिक्स। दूसरी स्टेप में करना क्या होता है, दूसरी स्टेप में देखो अगर आपको कोई फंक्शन दिया है, है ना, मान लो कि वो दो वेरिएबल का फंक्शन है और वो इस तरीके से है x y dash plus x y, तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिख जाएगा कि एक टर्म में एक्स वाई की मल्टीप्लाई है, एक टर्म में एक्स वाई डैश की मल्टीप्लाई है। तो टर्म्स के अकॉर्डिंग हम वन वैल्यू डालते हैं क्योंकि मीन टर्म का आउटकम हमारा वन होता है, इसीलिए हम सेल्स के अकॉर्डिंग जो भी हमें टर्म दी है उसकी वैल्यू वन डालेंगे टेबल में, ठीक है ना। तो हमारे दूसरे स्टेप में क्या करना है, टेबल बनाने के बाद आपको देखना है कि आपके पास कौन सी टर्म है, उसी टर्म को मल्टीप्लिकेशन देखते हुए उसमें आपको वन वैल्यू डालनी है। वही हमारी दूसरी स्टेप है, write ones in the corresponding cell for the terms of the given Boolean function. जो भी आपको मिन टर्म की फॉर्म में, है ना, एसओपी की फॉर्म में boolean function दिया है, उसमें कोरस्पॉन्डिंग टर्म्स के लिए कोरस्पॉन्डिंग सेल में वन एंट्री डालनी है, ठीक है। एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा क्लियर होगा। फिलहाल समझ लीजिए कि टेबल बनाने के बाद हमें सेल्स में वन एंट्रीज डालनी है और एसओपी फॉर्म में जीरोज अलाउड नहीं होती, आपको जीरो कहीं पर भी नहीं लिखना है, ठीक है। केवल आपको कौन सी वैल्यू डालनी है एसओपी फॉर्म में या डिजक्टिव नॉर्मल फॉर्म में, आपको केवल वन वैल्यू डालनी है, ओके, जीरो अलाउड इसमें नहीं होती है। फिर वन वैल्यूज डालने के बाद हमारा तीसरा काम होता है ग्रुप को बनाना। जितने भी वंस होंगे उनके अकॉर्डिंग हमारे ग्रुप बनते हैं। अब ग्रुप जो बनाएंगे हम उसके लिए भी कुछ रूल्स है, वो आपको याद रखने हैं। जो हम ग्रुप बनाएंगे, नंबर वन रूल है इसका, ग्रुप मस्ट कंटेन वन और टू की पावर एन सेल। जो भी आप ग्रुप बनाएंगे एज ए रेक्टेंगल की फॉर्म में हम इसको बनाते हैं, तो उस ग्रुप में सेल्स कितने इन्वॉल्व होंगे, वन को लेकर ही बनाने हैं, सारे वन कवर करने हैं ग्रुप्स के, ग्रुप में हमें, है ना। अब उस ग्रुप में कितने नंबर ऑफ सेल्स ले सकते हैं हम, ठीक है। नंबर ऑफ सेल्स हमारे उसके लिए फॉर्मूला होता है, तो एक सेल लेंगे हम या फिर टू की पावर एन की फॉर्म में हम सेल्स लेंगे। एन की वैल्यू वन डालो, टू डालो, थ्री डालो, फोर डालो, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो ग्रुप हम बनाएंगे उसमें जो सेल्स हम ले सकते हैं वंस को लेकर के, group of ones can have one cells. अगर एन की वैल्यू वन डाल दे तो टू की पावर वन यानी कि टू सेल्स, एन की वैल्यू टू डाल दे तो टू की पावर टू यानी कि फोर सेल्स, एन की वैल्यू थ्री डालने पर एट सेल्स। तो जो ग्रुप हमारे बनते हैं उसमें कितने सेल इन्वॉल्व होंगे, या तो वन सेल, एक सेल इन्वॉल्व कराएंगे आप, या दो सेल इन्वॉल्व करा सकते हैं, या फोर करा सकते हैं, या एट करा सकते हैं। थ्री सेल का इन्वॉल्यूशन कभी भी ग्रुप में नहीं होगा, फाइव सेल का इन्वॉल्यूशन कभी भी ग्रुप में नहीं होगा, ठीक है। जैसा मैंने बताया है आपको कि एक सेल ले सकते हैं, दो ले सकते हैं, चार ले सकते हैं, आठ ले सकते हैं। तो इन्हीं सेल्स को इस तरीके से वन वाले इन सेल को लेकर के आपको ग्रुप बनाना है। और वहाँ पर जो सेल्स की ओवरलैपिंग है वो हमारी अलाउ है, मतलब एक वन को आप दो ग्रुप में भी इन्वॉल्व करा सकते हैं। किस तरीके से, जैसे कि आपको क्वेश्चन में आगे बताने वाला हूँ। ओवरलैपिंग लैपिंग वहाँ पर अलाउ है। हम कोशिश करते हैं कि आपका जो सेल ग्रुप बने वो जितना पॉसिबल हो सके लार्ज बने। Group should be as large as possible, ठीक है। सबसे पहले आपको आठ सेल्स को देखना है कि आठ का ग्रुप बन सकता है क्या वन को लेकर के, है ना। फिर आप अगर आठ का ना बने तो फोर पे आना है, फोर का ना बने तो टू पे आना है। इस तरीके से हमें कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल हमारे ग्रुप में कवर हो। और ये जो ग्रुप होगा, कोई भी नंबर <clears throat> कोई भी वन हमारा बिना ग्रुपिंग के नहीं रहना चाहिए। No one should be left without grouping. कोई भी वन खाली नहीं रहना चाहिए, है ना, बिना ग्रुपिंग के। ग्रुप में कहीं ना कहीं पे वो जो वन हमने लिखा है वो इन्वॉल्व हो, ठीक है। चाहे वो एक बार हो चाहे दो बार हो, दो बार भी हो सकता है, तीन बार भी ले सकते हैं। ग्रुप में ओवरलैपिंग अलाउ है। Diagonal group can not be allowed, not allowed. Diagonally हम ग्रुप नहीं बना सकते, मतलब अगर एक एंट्री यहाँ पर है, एक एंट्री यहाँ पर है, तो हम इसका ग्रुप नहीं बना सकते, ठीक है। डायगनली ग्रुप यहाँ पर अलाउ नहीं होता है। तो कुछ मैंने ग्रुप बनाने के लिए रूल्स बताए जिनको हम आगे क्वेश्चंस में भी फॉलो करेंगे। फिर जब ग्रुप बन जाएंगे तो ग्रुप के कोरस्पॉन्डिंग जो वैल्यूज़ हमें मिलेगी वो हम लिख देते हैं, उससे टर्म बन जाती है और टर्म्स को ऐड करने पर हमारा फाइनली boolean function मिनिमाइज हो जाएगा। वही मैंने लास्ट में लिखा, write the minimise term for the corresponding groups. Corresponding groups के लिए जो रोज और कॉलम्स को देखते हुए हमें वैल्यूज़ मिलेगी, है ना, रोज और कॉलम्स को देखते हुए वैल्यूज़ मिलेगी, उनको हमें लिख देना है। एंड बाय एडिंग these, और इन वैल्यूज़ को ऐड करते हुए we get required minimal Boolean function.
जो जो मिनिमाइज हमारा boolean function है वो हमें मिल जाएगा अगर हम उन वैल्यूज़ को लिखते। तो लास्ट में जो <coughs> ग्रुपिंग को देखते हुए आपको मिनिमाइज टर्म लिखनी होती है, उसके लिए आपको ये दो बातें ध्यान में रखनी है जो लास्ट में मैंने लिखी है। राइट ओनली अनचेंज्ड और constant variable for each group. वहाँ पर ग्रुप में जब आप वैल्यूज़ लिखेंगे ग्रुप के कोरस्पॉन्डिंग, तो आपको कांस्टेंट वेरिएबल को लिखना है। अगर कोई वेरिएबल चेंज हो रहा है, चेंज किस तरीके से कि एक टर्म में एक्स डैश है और एक में एक्स है, ठीक है, तो वो कैंसिल हो जाता है, क्योंकि आप जानते हैं एक्स प्लस एक्स डैश की जो वैल्यू है वो वन के इक्वल हो जाती है। तो एक्स प्लस एक्स डैश की वैल्यू वन के इक्वल हो जाती है, इसीलिए एक्स प्लस एक्स डैश जो है वो हमारा एक तरह से कैंसिल आउट हो जाता है, क्योंकि वो वन के इक्वल आ जाता है। तो आपको वहाँ पर देखना है कि कौन सी अनचेंज वैल्यू है, कांस्टेंट वैल्यू है, उस कांस्टेंट वैल्यू को आपको ईच ग्रुप के लिए लिखना होता है। जैसे कि मैं आगे एग्जांपल में बताऊंगा, एग्जांपल से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। Check rows and columns values for each group, ठीक है ना, आपको रोज और कॉलम्स वैल्यूज दोनों देखनी होती है, क्योंकि दोनों से मिलकर ही हमारी मैट्रिक्स बनी है। तो फाइनली जब हम उसको रिवर्स करेंगे तब भी दोनों से मिलकर हमारी वैल्यू लिखी जाएगी। तो ये हमारा वर्किंग रूल है। वर्किंग रूल को आप एक कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिएगा। मे भी अभी आपको समझ में ना आया हो, लेकिन क्वेश्चंस को करने के बाद आपको इसकी एक एक स्टेप समझ में आएगी कि हमने इसी तरीके से फॉलो किया है रूल्स को। एग्जाम्पल्स लेते हैं, एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लियर होगा। <clears throat> फॉर टू वेरिएबल्स, पहले हम दो वेरिएबल्स के लिए दो क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, है ना। यूजिंग द k-map या Karnaugh map, find minimal form of the Boolean functions. एक boolean function आपको दिया है और इस boolean function की हमें k-map के द्वारा मिनिमल फॉर्म लिखनी है। ओब्वियसली इसमें एक्स और वाई दो ही वेरिएबल हमारे इन्वॉल्व है, ठीक है, और ये एसओपी फॉर्म में भी दिया है क्योंकि हर टर्म में दो दो वेरिएबल की प्रोडक्ट है एक्स वाई की और फिर उनका सम किया गया है, तो ये एसओपी फॉर्म है, सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म है, यानी कि डिसजक्टिव नॉर्मल फॉर्म हमें गिवन है। इसको हमें मिनिमल फॉर्म में लिखना है। मिनिमल फॉर्म में रखने के लिए दो वेरिएबल है, तो टू की पावर टू, टू की पावर टू यानी कि फोर सेल्स हमारी मैट्रिक्स रखेगी, जो कि आपको मैंने बताया। मैट्रिक्स मैंने बना दी है इस तरीके से। वैल्यूज़ किस तरीके से हम इसमें डाल सकते हैं, यहाँ पर हम x लिखेंगे, यहाँ पर y लिखेंगे, ये y डैश और ये y, y की तरफ हम y डैश y लिखेंगे और x के नीचे हम x डैश और x लिखेंगे। तो ये दो इनपुट वेरिएबल यहाँ पर है। तो अब हमें देखना है कि हमें क्या क्या वैल्यू दी है। हमें दी वैल्यू एक्स वाई दी है पहली टर्म, तो एक्स वाई कब मिलेगा आपको, जब एक्स की मल्टीप्लाई इस वाई के साथ करेंगे तो आपको ये सेल मिलेगा, और एक्स वाई की मल्टीप्लाई करने पर <clears throat> हमें एक्स वाई टर्म मिलेगी। इसका मतलब हमें इस टर्म के लिए वन वैल्यू इस सेल में लिख देनी है।
ठीक है, एक्स वाई की मल्टीप्लाई यहाँ पे मिलेगी आपको इस सेल में, और ये टर्म आपके फंक्शन में इन्वॉल्व है तो इसकी जगह पर हम वन लिख देंगे। फिर दूसरी टर्म है एक्स डैश वाई, तो एक्स डैश वाई कब मिलेगा, जब ये वाला एक्स डैश इस वाई के साथ मल्टीप्लाई करेगा, यानी कि कौन से सेल में जाएगा, इस वाले सेल में जाएगा। इसको भी हम वन वैल्यू दे देंगे। जितनी टर्म्स हमारे पास है उनको हम वन वैल्यू देंगे। फिर लास्ट टर्म है हमारी x dash y dash. X dash y dash कब आएगा, जब ये एक्स डैश इस वाई डैश के साथ मल्टीप्लाई करेगा तो एक्स डैश वाई डैश आएगा, यानी कि ये सेल हमें मिलेगा, इसमें भी हम वन वैल्यू डाल देंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, मैट्रिक्स बनानी है आपको वेरिएबल्स को देखते हुए। दूसरे नंबर पे जितने टर्म्स हमारे पास है उनके कोरस्पॉन्डिंग सेल्स में हमें वन डालना है। आपको देखना है कि ये टर्म मल्टीप्लाई होने के बाद कौन से सेल में जाएगी, उसके कोरस्पॉन्डिंग वन डालना है, जिस तरीके से मैंने डाला है। तो दो स्टेप हमारी कंप्लीट हुई वर्किंग रूल की। अब तीसरी स्टेप में हमें क्या करना है, तीसरी स्टेप में हमें इसकी ग्रुपिंग करनी है। ये सारे वन कवर करने हैं, है ना। और ग्रुपिंग में मैंने बताया है कि एक सेल इन्वॉल्व करा सकते हैं, टू फोर एट, इस तरीके से आप इन्वॉल्व कराएंगे टू की पावर एन फॉर्म में, है ना, ग्रुपिंग करने में। तो <clears throat> क्या यहाँ पर फोर का हम कोई ग्रुपिंग कर सकते हैं? फोर का हम इसमें ग्रुपिंग नहीं कर सकते, तो फोर को लीव करते हैं। अब टू पर आते हैं। क्या हम इसमें टू का ग्रुपिंग कर सकते हैं? यस, हम टू का ग्रुपिंग कर सकते हैं। और वो टू का ग्रुपिंग कैसे होगा वो समझिए। टू पर टू का ग्रुपिंग हम कैसे करेंगे, अगर हम इन दोनों वेरिएबल्स को ले लें तो इन दोनों वंस के लिए हमारी दोनों सेल की ग्रुपिंग हो जाएगी, क्योंकि मैंने आपको बताया हमारे जो सेल्स है कितने इन्वॉल्व हो सकते हैं ग्रुप में, वन टू फोर एट। तो दो सेल इन्वॉल्व हुए और हमने एक ग्रुप बनाया जो मैंने ग्रीन कलर के बॉक्स में डाल दिया है रेक्टेंगल फॉर्म में। और, और ओवरलैपिंग यहाँ पर अलाउ होती है, तो दूसरा हम ग्रुप बनाएंगे इस वाले वन और इस वाले वन को लेकर के। ओवरलैपिंग अलाउ है, आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा ये वाला जो सेल है इसका वन दो बार इन्वॉल्व हो गया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ओवरलैपिंग हमारी अलाउ है। लेकिन अकॉर्डिंग टू रूल आपको वन टू फोर एट इतने सेल मिलाकर ही वन के ग्रुपिंग करनी होती है। तो सभी वन हमारे ग्रुपिंग में कवर हो गए। अब हमें ग्रुप के अकॉर्डिंग कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ लिखनी है। इसमें मैंने ऊपर आपको बताया है कि अगर कोई वेरिएबल चेंज हो रहा होगा, कहाँ से कहाँ तक, एक्स डैश से एक्स मानो या एक्स से एक्स डैश मानो, तो उसको हम नहीं लिखते हैं, है ना। जो वेरिएबल कांस्टेंट रहेगा उसको लिखा जाता है। तो चलिए पहला ग्रुप लेते हैं। अगर हम पहले ग्रुप को देखें, अगर हम पहले ग्रुप को देखें तो पहला ग्रुप हमारा बनेगा ये वाला, ये वाला रेक्टेंगल बनेगा पहला ग्रुप।
इसमें अगर कॉलम वाइज जाते हैं तो एक जगह पर वाई डैश लिखा है, एक जगह पर वाई लिखा है, मतलब इसमें वेरिएबल में चेंज आया है, ठीक है ना। दो वैल्यू इसमें लिखी गई है, एक बार वाई डैश और एक वाई। तो जब हमारा चेंज आता है उस वेरिएबल को हम नहीं लिखते, तो कॉलम में हम कोई भी वेरिएबल नहीं लिखेंगे। लेकिन जो रो है हमारी, रो में हमारा है केवल एक्स डैश, केवल, केवल एक वेरिएबल है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। तो इस ग्रुप की जो वैल्यू होगी वाई प्लस वाई डैश तो वन दे देगा आपको, वो तो चेंज हो रहा है, है ना। लेकिन जो अनचेंज है वो केवल एक्स डैश है, तो इस ग्रुप की वैल्यू एक्स डैश हो जाएगी। तो मैं लिख देता हूँ एक्स डैश। ओके, फिर हम दूसरा ग्रुप लेंगे। दूसरा ग्रुप देखें तो यहाँ पर बनेगा ये वाला, ये वाला रेक्टेंगल, ये दूसरा ग्रुप होगा। अगर इसमें जाते हैं आप रो वाइज, तो रो वाइज तो चेंज हो रहा है, एक बार एक्स वैल्यू है, एक बार एक्स डैश है, चेंज आया है यहाँ पर एक्स में, तो इसको हम इग्नोर करेंगे, ठीक है ना, चेंज वैल्यू को हम नहीं लेते हैं। लेकिन अगर कॉलम वाइज जाए तो केवल एक ही वैल्यू आपको मिलती है वाई, जो कि फिक्स है, उसमें कोई चेंज नहीं है, वो वाई ही है। तो एक्स से एक्स डैश तो वन हो जाता है, केवल हम इसकी वैल्यू क्या लिखेंगे वाई, तो इस ग्रुप की हमारी वैल्यू आएगी वाई। अब देखो चेंज होने पर वैल्यू को हम क्यों नहीं लिखते, क्योंकि y प्लस वाई डैश हमें वन देगा, इसलिए हम उसको इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि चेंज आने पर वो वन दे देगा। ऐसे ही x प्लस एक्स डैश को अगर लेंगे तो वो भी हमें क्या वैल्यू देगा, वन देगा। इसलिए हम x और एक्स डैश का जब वेरिएशन आता है, चेंज होता है, तब हम उसको इग्नोर कर देते हैं और कोरस्पॉन्डिंग रोज और कॉलम के कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ को लिखते हैं। तो एक ग्रुप के लिए वैल्यू मिली आपको एक्स डैश और दूसरे ग्रुप के वैल्यू लिए वैल्यू मिली आपको वाई, दोनों को ऐड कर देंगे। ऐड करने पर ये जो हमारा फाइनली फंक्शन बनता है, यही हमारा रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म है फॉर द गिवन फंक्शन, ठीक है। तो ये जो रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म है गिवन फंक्शन की, इसको हम लास्ट में कह सकते हैं is the, hence is the required minimal form of the function, यही हमारी रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म होगी। दूसरा एग्जांपल लेते हैं। सेकंड एग्जांपल है हमारा ये एफ एक्स वाई फंक्शन दिया है, दो वेरिएबल का फंक्शन है। तो इधर हम एक्स वैल्यू डालते हैं, इधर वाई। अगर वैल्यूज़ को लिखा जाए तो ये होगा हमारा एक्स डैश, ये वाई, ये वाई डैश, ये वाई, ठीक है। अब पहली टर्म है एक्स वाई, एक्स वाई की मल्टीप्लाई कब, सॉरी ये गलत लिखा मैंने, एक्स होगा ये। एक्स वाई की जो सेल है वो कौन सा बनेगा, जब ये एक्स इस वाई के साथ मल्टीप्लाई करेगा, है ना, तो ये सेल हमें मिलेगा, इस सेल में वन डाल देंगे। फिर दूसरा है x dash y dash, x dash y dash कब मिलेगा, जब एक्स डैश की मल्टीप्लाई वाई डैश के साथ होगी, तो ये सेल हमें मिलेगा, तो इसमें भी वन डाल देंगे। तो हमने दो टर्म दी थी, उसको हमने सेल में वन डाल दिया।
वन डालने पर हमें ग्रुपिंग करनी है, है ना, और ग्रुप हम किसका कर सकते हैं, वन का, टू का, फोर का, एट का। एट यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, फोर का कोई ग्रुप बना नहीं है, और अगर देखें तो टू का भी ग्रुप नहीं बनेगा। टू का ग्रुप बन सकता है डायगनली, लेकिन डायगनली ग्रुप हमारा अलाउ नहीं है। डायगनली बना सकते हैं आप किस तरीके से, अगर हम इसको इसके साथ ले तो ग्रुप बन जाएगा, लेकिन ये डायगनली होगा, डायगनली हमारा अलाउ नहीं होता, डायगनली ग्रुप आपको नहीं बनाना है, ठीक है ना, तो डायगनली ग्रुप भी नहीं बनेगा। तो फिर तो एक एक का ही बनेगा हमारा ये, है ना, एक एक का ही ग्रुप बनेगा, एक ग्रुप ये हो जाएगा, एक ग्रुप ये हो जाएगा, और ये तो वही फंक्शन बन जाएगा जो हमारा है। इस ग्रुप के लिए वैल्यू क्या होगी, एक्स डैश की मल्टीप्लाई वाई डैश के साथ, और इस इसके लिए वैल्यू क्या होगी, एक्स की मल्टीप्लाई वाई के साथ। तो जो फंक्शन हमें दिया था वही रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म में है, ठीक है, उसको हम इससे ज़्यादा मिनिमल फॉर्म में नहीं ला सकते, वही हमारी रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म है, क्योंकि आपने देखा क्वेश्चंस में आपको वही सेम टर्म मिल जाएगी। तो ये दो वेरिएबल के क्वेश्चंस है। अब लेते हैं हम तीन वेरिएबल्स के क्वेश्चन। ओके, तीन वेरिएबल चार वेरिएबल के क्वेश्चन ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। Find using k map a minimal form of the Boolean function. आपको k-Map को यूज करते हुए boolean function की मिनिमल फॉर्म लिखनी है, और फंक्शन आपको गिवन है, ये function X Y Z X Y Z dash this this this. आप देख सकते हैं कि ये सभी मिन टर्म्स है, तीन तीन वेरिएबल कंटेन करती है, सभी टर्म मिन टर्म्स है, और हमने इनका सम किया है, सम ऑफ मिन टर्म बनेगा, यानी कि ये हमारी एस ओ पी फॉर्म बनेगी, सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, जिसको हम डी एन फॉर्म भी कहते हैं, डिजक्टिव नॉर्मल फॉर्म। और डिजक्टिव नॉर्मल फॉर्म के लिए हम यहाँ पर k-Map को स्टडी कर रहे हैं। तो इस फंक्शन को हमें मिनिमल फॉर्म में लिखना है। <clears throat> ऑब्वियसली तीन वेरिएबल है, तो तीन वेरिएबल के लिए सबसे पहले चेक करेंगे कि मैट्रिक्स में हमारे k-Map मैट्रिक्स में कितने सेल होंगे। तो टू की पावर थ्री यानी कि एट सेल होंगे, जैसे कि मैंने ऊपर भी बताया। अब k-Map की मैट्रिक्स बना लेंगे। k-Map की मैट्रिक्स मैंने आपको बनानी सिखाई थी कि यहाँ पर इनपुट एक्स वेरिएबल, यहाँ पर इनपुट वाई जेड वेरिएबल। ये वैल्यू लेगा एक्स डैश और एक्स, ये वैल्यू लेगा Y dash Z dash, Y dash Z, और वाई जेड डैश को हम आगे लिखते हैं एक सेल छोड़ करके, इसलिए सेल की नंबरिंग बदल जाती है, और यहाँ पे आएगा वाई जेड। ओके, अब हमें इनकी कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू, जो भी टर्म्स हमें दी है उनकी वैल्यूज इसमें डालनी है। सबसे पहली टर्म है हमारी X Y Z. X Y Z कब आएगा, जब ये एक्स मल्टीप्लाई इस वाई जेड के साथ करेगा, तो कोरस्पॉन्डिंग सेल हमारा ये बनेगा, इसमें हम वन डाल देंगे।
ठीक है। फिर नेक्स्ट टर्म है हमारी X Y Z dash. X Y Z dash कब मिलेगा? जब एक्स मल्टीप्लाई करेगा वाई जेड डैश के साथ तो कोरस्पॉन्डिंग सेल हमें ये मिलेगा X Y Z dash. Next है एक्स वाई डैश जेड, तो एक्स वाई डैश जेड को अगर देखें तो एक्स वाई डैश जेड का सेल ये बनेगा, एक्स की मल्टीप्लाई वाई डैश जेड के साथ, इसमें भी हम कोरस्पॉन्डिंग सेल में वन डाल देंगे। और <clears throat> नेक्स्ट हमारा है इसमें X dash Y Z, X dash ये रहा और वाई जेड ये रहा, तो एक्स डैश वाई जेड के लिए सेल ये बनेगा, इसमें हम वन डाल देंगे। और लास्ट है हमारा X dash Y dash Z, X dash Y dash Z, X dash Y dash Z कौन सा बनेगा हमारा, X dash Y dash Z, तो ये वाला सेल बनेगा, तो इसमें भी हम वन डाल देंगे। तो हमें जितनी टर्म्स दी हुई थी हमने उनकी कोरस्पॉन्डिंग सेल्स को देखते हुए, है ना, कोरस्पॉन्डिंग सेल में उनकी वैल्यू वन मैंने डाली। अब हमें ग्रुप करनी है, क्या यहाँ पर आठ का ग्रुप पॉसिबल है? नो, यहाँ पर आठ का ग्रुप पॉसिबल नहीं है, तो हम फोर का चेक करेंगे, क्या हम फोर का ग्रुप बना सकते हैं? यस, हम फोर का ग्रुप बना सकते हैं। ग्रुपिंग में ध्यान रखना, मैंने ऊपर बताया वन का पेयर बना सकते हैं ग्रुप, वन सेल्स को कंटेन करा सकते हैं, टू को, फोर को, एट को, है ना। तो इस तरीके से ग्रुपिंग हमारी होनी है। तीन सेल को कभी भी कोई ग्रुप नहीं रखेगा, डायगनली कभी भी कोई ग्रुप नहीं जाएगा। तो यहाँ पर हम चार सेल्स को लेकर के ग्रुप बना सकते हैं, और वो चार सेल कंटिन्यू कौन कौन से मिलेंगे हमें, कुछ इस तरीके से। ये मैंने ग्रीन कलर से ग्रुप बनाया, ये चार सेल को कंटेन करता है जिसमें चार बना जाएंगे, ठीक है। अब जो हमारा <clears throat> जो हमारा रिमेनिंग एक सेल बचा है उसकी भी हम ग्रुपिंग कर सकते हैं। ओवरलैप इसमें अलाउ है, तो दूसरा ग्रुप कौन सा हो जाएगा हमारा, सेकंड ग्रुप will be, अगर हम इसका ग्रुप इसके साथ बना दें तो दूसरा ग्रुप ये हो जाएगा। अब देखिए दो ग्रुप मैंने बनाए हैं, क्या सभी वन कवर हो गए? यस, सभी वन कवर हो चुके हैं, तो हमारा काम खत्म हुआ ग्रुपिंग करने के बाद। ग्रुपिंग करने के बाद हमें कोरस्पॉन्डिंग टर्म्स लिखनी है, ठीक है। पहले हम इस वाले ग्रुप को देखते हैं कि जो फोर सेल्स का जो ग्रुप था इसके कोरस्पॉन्डिंग रोज और कॉलम से हमें क्या क्या वैल्यू मिलेगी। इस ग्रुप को देखते हैं। तो अगर हम रोज में जाते हैं तो रोज में तो एक्स चेंज हुआ है, एक्स डैश भी है, एक्स भी है, दोनों ऐड होने के बाद वन दे देंगे तो उसका तो काम खत्म हो जाएगा। अब इसके कोरस्पॉन्डिंग हम कॉलम में जाते हैं, कॉलम में देखते हैं कौन सा चेंज है कौन सा कांस्टेंट है। कांस्टेंट वाले को लिखा जाता है, जो वाई और वाई डैश की फॉर्म में दो बार लिखा होगा यानी कि चेंज हुआ होगा, उसको हम एज ए ऐड करने के बाद वो वन वैल्यू दे देता है, है ना। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं वाई चेंज हुआ है, वाई की वैल्यू वाई डैश भी है और वाई की वैल्यू वाई भी है, तो वाई में चेंज हुआ है, वाई को हम नहीं लिखेंगे, ऊपर मैंने रूल में बताया है कि जो वेरिएबल्स में चेंज आता है उसको हम नहीं लिखते हैं, जो वेरिएबल अनचेंज या कांस्टेंट रहता है उसको लिखते हैं, ठीक है ना। कांस्टेंट कौन सा है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो जेड वेरिएबल है, जेड ही यहाँ पर है और जेड ही हमारा यहाँ पर है, यानी कि जेड वेरिएबल कांस्टेंट है, ये अनचेंज है। तो इस फोर सेल के ग्रुप के लिए जो वैल्यू आएगी वो खाली जेड आएगी, क्योंकि रो में एक्स में चेंज हुआ है उसको नहीं लिख सकते, कॉलम में वाई में चेंज हुआ है उसको नहीं लिख सकते, कांस्टेंट कौन रहा है हमारा जेड। तो इस फोर सेल के ग्रुप के लिए जो हमारी वैल्यू बनेगी वो होगी जेड, जिसको मैं नीचे लिख देता हूँ, ये आ गया जेड। फिर हम जो दो ग्रुप का सेल, दो सेल का ग्रुप बना है, इसके कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज देखेंगे। इसके कोरस्पॉन्डिंग हम देखते हैं पहले रो में, रो में क्या मिलेगा, एक्स, खाली एक्स है, कोई चेंज नहीं हुआ तो एक्स लिखा जाएगा, है ना। और अगर इसी को, इसी ग्रुप को देखते हुए तो रो में हमने एक्स लिखा, अब कॉलम में जाते हैं, कॉलम में कौन चेंज है आप देख सकते हैं, जेड जेड डैश, यानी कि जेड में चेंज हुआ है, जेड को हम नहीं लिखेंगे, जेड को हम नहीं लिखेंगे। लेकिन अगर बात की जाए वाई की, इन दोनों दो, दो ग्रुप, दो सेल के ग्रुप के लिए, तो वाई दोनों में कांस्टेंट रहा है, यहाँ पर भी वाई है और यहाँ पर भी वाई है, वाई में कोई चेंज नहीं आया है, ठीक है ना। तो इस एक्स के साथ, एक्स तो हमने लिख ही दिया है रो के कोरस्पॉन्डिंग, अब कॉलम के कोरस्पॉन्डिंग जो अनचेंज वैल्यू है वो वाई है, जेड तो चेंज हुआ है, तो इसके साथ हम एक्स के साथ में वाई को भी मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर दोनों को ऐड कर देंगे। दोनों ग्रुप के लिए जो हमें फंक्शन मिला है वो तीन वेरिएबल का फंक्शन बना है और यही हमारी रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म है फॉर द boolean function, ठीक है। <clears throat> यही हमारी रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म हो जाएगी। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने से ही k-MAP अच्छे से आएगी। एग्जाम्पल टू देखिए, तीन वेरिएबल के लिए तीन वेरिएबल दिए हैं ए बी सी और ये टर्म्स दी है, इसके कोरस्पॉन्डिंग आपको उसको मिनिमाइज करके लिखना है। तो यहाँ पर ए लिख लेते हैं, यहाँ पर बी सी। पैटर्न लिखने का सेम रखें जो मैंने इनपुट देना सिखाया है, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में भी बिल्कुल सेम पैटर्न से चलेंगे तो आपका आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट मिलेगा। सेल की नंबरिंग इसी हिसाब से रखनी है जो मैंने आज की वीडियो में बताई है। तो ए और बी सी रखा, पहले हम वैल्यू लेते हैं ए डैश, फिर ए, ऊपर हम B dash C dash, B dash C और फिर बी सी डैश को लास्ट में लिखते हैं जिससे सेल की नंबरिंग बदलती है, फिर बी सी को लिखा जाता है। कोरस्पॉन्डिंग सेल्स में वैल्यूज डालेंगे। पहले टर्म है A B C, A B C कब मिलेगा आपको, जब ए मल्टीप्लाई करेगा बी सी के साथ, यानी कि ये वाला सेल जाएगा जिसको हम वन की फॉर्म में लिख सकते हैं वैल्यू, ए बी सी के सेल में हम वन लिख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ए बी सी डैश, तो ए बी सी डैश यानी कि ये वाला सेल जाएगा ए बी सी डैश का, जिसमें हम वन वैल्यू डाल देंगे। नेक्स्ट वैल्यू है A dash B C dash, A dash B C dash, इसमें हम वन वैल्यू डाल देंगे। और लास्ट टर्म है हमारी A dash B dash C, A dash B dash C, A dash B dash C की अगर बात करें तो आई थिंक ये वाला सेल हमारा जाएगा A dash B dash C, तो इसको भी हम लिख देंगे। अब आपको देखना है ग्रुपिंग करते हुए क्या यहाँ पर चार का कोई ग्रुप बना है एक साथ वन को लेकर के, नहीं बनाया तो दो दो का ग्रुप बना बना लेते हैं, दो दो का ग्रुप बन जाएगा यहाँ पर, है ना। ओवरलैपिंग अलाउ होती है आप जानते हैं, तो एक ग्रुप तो बनेगा ये वाला, दो वन लिए और ग्रुप हमने बना दिया। फिर हम देखा जाए तो ओवरलैपिंग अलाउ है तो इस वाले वन का ग्रुप इस वाले वन के साथ भी बना सकते हैं, तो दो दो के दो ग्रुप बन जाएंगे। <clears throat> अब क्या इस वाले सेल के में जो वन है क्या इसका भी किसी के साथ ग्रुप बन सकता है? आप कितनी भी कोशिश कर लीजिएगा इसका किसी के भी साथ ग्रुप हमारा नहीं बनेगा। और अगर इसका किसी के साथ ग्रुप नहीं बनेगा तो इसको हमें सिंगल ही लेना होगा, है ना। तो इसका सिंगल का ही ग्रुप होगा क्योंकि एक का ग्रुप भी हम बना सकते हैं अगर पॉसिबिलिटी ना हो। ग्रुपिंग का मैंने बताया था वन टू फोर एट इतने सेल्स लेकर के हम ग्रुप को बना सकते हैं। तो एट यहाँ पर अलाउ नहीं हुआ, एट यहाँ पर हमारा ग्रुप नहीं बनेगा, फोर का ग्रुप नहीं बनेगा, तो दो का ग्रुप बना और एक का ग्रुप बना है। अब इनके कोरस्पॉन्डिंग हम वैल्यूज़ को लिख देंगे। पहले वाला ग्रुप लेते हैं, है ना। पहला ग्रुप है हमारा ये वाला, जिसको मैं ग्रीन कलर से आपको दिखाता हूँ। इसके रो के कोरस्पॉन्डिंग जाएंगे तो ए की वैल्यू आएगी ए, और अगर कॉलम के कोरस्पॉन्डिंग जाएंगे तो हमें देखना है कौन कांस्टेंट है, कौन चेंज नहीं हुआ है, है ना, वो लिखा जाएगा मल्टीप्लाई में ए के। ऊपर देखा जाए तो सी और सी डैश, यानी कि सी में चेंज आया है, तो बचा कौन, बी है हमारा, बी यहाँ पर भी है, बी यहाँ पर भी है, तो बी अनचेंज है। तो ये जो ए है रो वाला, ये हमारा बी के साथ मल्टीप्लाई करेगा। सी में चेंज आया, सी को हम नहीं लिखेंगे क्योंकि सी प्लस सी डैश हमें वन वैल्यू दे देता है, है ना। तो इस ग्रुप के कोरस्पॉन्डिंग जो वैल्यू मिलेगी ए इंटू बी मिलेगी, ये लिख देता हूँ ए इंटू बी प्लस। अब दूसरा ग्रुप लेते हैं हम, है ना। दूसरा ग्रुप कौन सा आया हमारा, येलो कलर से लेते हैं। दूसरा ग्रुप बनेगा हमारा एक कॉलम वाला। अगर हम कॉलम के अकॉर्डिंग देखें तो जो कॉलम का हमारा ऊपर वैल्यू है वो B C dash, B C D, B C dash है, है ना। तो B C dash single value है, कोई चेंज नहीं है, तो वो लिखनी होगी। और रो के अकॉर्डिंग देखें तो ए डैश और ए, ए में चेंज आया है तो ए को नहीं लिखा जाएगा क्योंकि ए प्लस ए डैश मिल करके वन वैल्यू बन जाएगी आपकी, है ना। तो केवल कोरस्पॉन्डिंग टू इस ग्रुप के कोरस्पॉन्डिंग हमें केवल वैल्यू मिलेगी बी सी डैश, तो B C dash D dash को हम ऐड कर देते हैं बी सी डैश।
ओके, तो ये हमारे दूसरे ग्रुप की वैल्यू हो जाएगी। अब हमारा लास्ट ग्रुप बचा है जो सिंगल सेल वाला है। सिंगल सेल के रो के कोरस्पॉन्डिंग देखें तो ए डैश सिंगल वैल्यू है, कोई चेंज नहीं है। कॉलम के कोरस्पॉन्डिंग देख के बी डैश सी, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई करके मिलेगा A dash B dash C, A dash B dash C. और ये जो हमारा ए बी सी का फंक्शन बना है यही हमारा रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म होगी फॉर द boolean function. ठीक है, ये हमारी रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म हो जाएगी फॉर द boolean function. अब हम क्वेश्चन लेते हैं फोर वेरिएबल्स के लिए, है ना। फोर वेरिएबल्स के लिए क्वेश्चन लेते हैं, इसमें हमारे चार वेरिएबल इन्वॉल्व होंगे। k-Map के द्वारा हम सबसे पहले इस चार वेरिएबल्स को लेते हुए एक्स वाई जेड डब्ल्यू को लेते हुए इस पूरे फंक्शन को हम मिनिमल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। सिंपल सी बात है, चार वेरिएबल है तो टू की पावर फोर यानी कि सोलह सेल हमारे k-Map की मैट्रिक्स में होंगे, जैसा कि मैंने ऊपर बताया आपको। तो k-Map की मैट्रिक्स ये होगी, है ना। अब k-Map की मैट्रिक्स में हमें वैल्यूज़ लिखनी होती है। ऊपर मैंने बताया था कि यहाँ पर लिखा जाएगा इनपुट एक्स वाई और इसके नीचे हम लिखेंगे X dash Y dash, X dash Y और एक्स वाई डैश को हम लास्ट में लिखते हैं एंड एक्स वाई को फिर हम मिडिल में डालते हैं। ठीक है, ऐसे ही ऊपर इनपुट देंगे वाई जेड, तो ये Y dash Z dash, Y dash Z, Y Z dash को लास्ट में और वाई जेड को बीच में डालते हैं। तो ये हमने टेबल बनाई। अब कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज लिखेंगे। पहली टर्म जो है हमारी वो एक्स वाई जेड डब्ल्यू की है, तो एक्स वाई जेड डब्ल्यू कब मिलेगा, सॉरी ये मैंने उल्टा लिख दिया भाई, एक्स वाई नीचे था तो ये जेड डब्ल्यू के लिए आएगा, तो ये हो जाएगा जेड डब्ल्यू यानी कि Z dash W dash, Z dash W और जेड डब्ल्यू डैश को लास्ट में और जेड डब्ल्यू बीच में। तो हमारी पहली टर्म है एक्स वाई जेड डब्ल्यू। तो एक्स वाई जेड डब्ल्यू कब मिलेगा आपको, जब एक्स वाई वाली रो जेड डब्ल्यू वाले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेगी तो ये मिलेगा आपको वन की फॉर्म में। ठीक है, तो कोरस्पॉन्डिंग सेल में हम वन वैल्यू डाल देंगे। नेक्स्ट टर्म है X Y Z W dash, X Y Z W dash, X Y और जेड डब्ल्यू डैश, यानी कि एक्स वाई जब रो को हम मल्टीप्लाई करेंगे जेड डब्ल्यू डैश कॉलम के साथ में तो ये सेल मिलेगा, इसमें हम वन वैल्यू डाल देंगे। नेक्स्ट टर्म है X Y dash Z W dash, X Y dash रो में देखेंगे और जेड डब्ल्यू डैश कॉलम में देखेंगे तो ये वाला सेल मिलेगा जिसमें हम वन वैल्यू डाल देंगे। नेक्स्ट है X dash Y dash Z W, X dash Y dash Z W, X Y X dash Y dash row में और जेड डब्ल्यू कॉलम में, तो ये वाला सेल हमें मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट है X dash Y dash Z W dash, X dash Y dash Z W dash, यानी कि ये वाला सेल हमें मिलेगा। तो पांच टर्म थी, पांचों में हमने वैल्यू को डाल दिया। <clears throat> ठीक है, अब इनमें पांचों में जो वैल्यू डाली है फिर हम इसको इसकी ग्रुपिंग करेंगे। अगर ग्रुपिंग की बात की जाए तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर आठ का पेयर बन सकता है, वन का नहीं बन सकता ग्रुप हमारा आठ का। चार का, चार एक सात वन कहीं पर भी नहीं है तो चार की भी ग्रुपिंग नहीं होगी। ठीक है, तो फिर हम फोकस करते हैं, फिर हम फोकस करते हैं दो के ग्रुप पर। दो दो के ग्रुप बन जाएंगे, एक ग्रुप तो हमारा दो का यही बन जाएगा, ठीक है ना। एक ग्रुप हमारा दो का अगर देखा जाए तो ये बन जाएगा, ओवरलैपिंग अलाउ है तो एक ग्रुप हमारा दो का ये बन जाएगा। तो तीन पॉसिबल हमारे दो दो के ग्रुप बन जाएंगे, बस इसके कोरस्पॉन्डिंग हम टर्म्स को लिख देंगे मिनिमाइज करके। तो अगर यहाँ पर देखें पहले ग्रुप के लिए, ये हमारा ग्रुप है, इस ग्रुप के लिए देखें तो रो में ये वैल्यू लेगा x dash y dash, multiply किसकी करनी है, अगर यहाँ पर देखें तो डब्लू चेंज हुआ है, डब्लू और डब्लू डैश दो वैल्यू है, दोनों मिलकर के वन बना देगा। जेड हमारा अनचेंज है, जेड हमारा क्या है, यहाँ पर भी जेड है, यहाँ पर भी जेड है, ये अनचेंज है, कांस्टेंट है। तो एक्स डैश वाई डैश की मल्टीप्लाई जेड के साथ हो जाएगी, डब्लू और डब्लू डैश मिलके वन बना देगा क्योंकि उसमें चेंज आया है। और ये मैं आपको रूल में बता चुका हूँ कि कांस्टेंट वैल्यू लिखी जाती है, अगर किसी वेरिएबल में चेंज आता है तो वो हम नहीं लिखते हैं। तो डब्लू में चेंज आया है, डब्लू से डब्लू डैश हुआ है, उसको हम नहीं लिखेंगे, खाली यहाँ पर जेड में कांस्टेंट वैल्यू हमें मिली है, जेड अनचेंज वैल्यू है, तो जेड की मल्टीप्लाई रो के corresponding x dash y dash के साथ करा देंगे। तो पहले ही हमें टर्म मिलेगी x dash y dash z पहले ग्रुप के लिए। अब हम लेते हैं दूसरा ग्रुप। दूसरा ग्रुप हमें मिलेगा ये वाला, इसमें रो के कोरस्पॉन्डिंग देखें तो एक्स वाई मल्टीप्लाई किसके साथ करेगा, ऊपर कॉलम में देखेंगे तो डब्लू तो हमारा चेंज हुआ है इस ग्रुप के लिए, डब्लू से डब्लू डैश में, लेकिन जेड कांस्टेंट है तो एक्स वाई की मल्टीप्लाई जेड के साथ कर देंगे और इस ग्रुप के लिए हमें मिनिमम वैल्यू मिल जाएगी एक्स वाई जेड, दूसरी वैल्यू आ जाएगी। अब तीसरे ग्रुप को देखते हैं। तीसरा ग्रुप है हमारा ये कॉलम वाला, ठीक है, अगर कॉलम के कोरस्पॉन्डिंग देखिए तो ए की वैल्यू है जेड डब्ल्यू डैश। ठीक है, रो के कोरस्पॉन्डिंग देखें तो वाई चेंज हुआ है, वाई को हम छोड़ देंगे, एक्स कांस्टेंट है, एक्स को हम मल्टीप्लाई करा देंगे किसके साथ, जेड डब्ल्यू डैश के साथ। तो जेड डब्ल्यू डैश के साथ एक्स मल्टीप्लाई करेगा तो एक्स जेड डब्ल्यू डैश मिलेगा, एक्स जेड डब्ल्यू डैश। तो तीनों ग्रुप के लिए तीन टर्म हमें मिलेगी, बस इन तीनों वैल्यूज़ को हम लिख देंगे X dash Y dash Z plus X Y Z plus X Z W dash. और ये जो हमें मिला है function F X Y Z W का, यही हमारा रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म होगी for the given Boolean function, यही हमारी रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म हो जाएगी। ठीक है, I think अब आपको ग्रुपिंग करनी आ गई होगी। ग्रुपिंग की प्रैक्टिस करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो भी बहुत अच्छे से समझ में आने वाली है आपको। एक चार वेरिएबल का क्वेश्चन और लेते हैं, इसमें F A B C D चार वेरिएबल में दिया है और ये टर्म्स उसकी है। k-Map चार वेरिएबल में आप जानते हैं टू की पावर फोर सिक्सटीन वेरिएबल रख, सिक्सटीन सेल रखेगा। अब ए बी सी डी में है तो ए बी सी डी में ही टेबल को बना लेते हैं, है ना। ए बी यहाँ पर इनपुट होगा, सी डी यहाँ पर इनपुट होगा। लिखने का तरीका ए डैश बी डैश पहले, फिर ए डैश बी, फिर ए बी और फिर ए बी डैश, है ना। ऐसी C dash D dash, C dash D और सी डी डैश को हम लास्ट में लिखते हैं और ये हमारा सी डी हम बीच में डालते हैं। कोरस्पॉन्डिंग टर्म्स को देखेंगे, A dash B C D, A dash B C D, A dash B C D यानी कि ए डैश बी रो में देखा और सी डी कॉलम में देखा, तो ये वाला कॉलम बनेगा one. A dash B C D को वन दे देंगे। दूसरी टर्म है A B dash C D dash, A B A B dash row में और सी डी डैश कॉलम में, तो ये वाले वन दे देंगे value. A dash B dash C D dash, A dash B dash row में और सी डी डैश कॉलम में ये वैल्यू वैल्यू दे देंगे। फिर A B C dash D dash, A B row में और C dash D dash column में ये वाली वैल्यू वन दे देंगे। लास्ट है A B dash C dash D dash, A B dash C dash D dash, A B dash C dash D dash, तो यहाँ पर हमारा वन आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने पांच टर्म थी, पांचों के लिए वन वैल्यू डाली। अब ग्रुपिंग पर चलते हैं, क्या आठ का ग्रुप यहाँ पर बन सकता है? नो, यहाँ पर आठ का कोई भी ग्रुप नहीं बनेगा। क्या यहाँ पर चार का कोई ग्रुप बन सकता है? चार वन एक साथ लिखे है क्या कहीं पर चार सेल में लगातार? नहीं है, चार का ग्रुप भी नहीं बनेगा। दो दो का ग्रुप बन सकता है, है ना। एक तो दो का ग्रुप बनेगा हमारा, एक तो दो का ग्रुप बन जाएगा हमारा ये वाला, ठीक है ना। एक दो का ग्रुप बनेगा कुछ इस तरीके से, ये आपको ध्यान से समझना है क्योंकि यहाँ पर दोनों वन एक साथ नहीं है। लेकिन अगर हम इसको इस तरीके से रखें, इसका मतलब है ये हमारा जो है क्लोज तो हुआ है यहाँ पर, लेकिन हमने इसको ओपन छोड़ा है और ओपन होकर के ये, ठीक है, ओपन होकर के ये इधर से ओपन साइड से आएगा और क्लोज हो जाएगा इस पर। तो ग्रुपिंग ऐसे भी हो जाती है दो दो की ना, ये ध्यान रखना है आपको। देखो ये जो हमारा टू का पेयर है वन वन, इस तरीके से हमारा ये ग्रुप बना है। इसको हमने ओपन तो किया है यहाँ से, या यहाँ से ओपन कर लो एज you wish, जैसा भी आप समझे। यहाँ से ओपन किया है और इस वाले वन के साथ क्लोज किया है, ठीक है। और ये ग्रुपिंग कब होती है? ये तो ग्रुपिंग तभी होती है यदि हमारी एक वैल्यू सबसे ऊपर हो, एक सबसे नीचे हो। या कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि जैसे कि मैं एग्जांपल्स के तौर पर बताता हूँ, एक वन यहाँ पर लिखा है, एक वन यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो हम इसकी ग्रुपिंग ऐसे ओपन कर देंगे, इधर से क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो ये लास्ट वाले जो सेल्स होते हैं उनके लिए ही होती है, ये ध्यान रखना है ना, जिसको हम एक तरफ से ओपन करते हैं दूसरी तरफ से क्लोज करते हैं। तो ये हमने दो की ग्रुपिंग कुछ इस तरीके से की है कि नीचे वाला सेल और ऊपर वाले सेल को हमने इस तरीके से लिया है। ये जो हमारा सिंगल वन बचा है इसमें दो की ग्रुपिंग नहीं होगी, है ना। तो इसमें केवल हमारी ग्रुपिंग हो सकती है वन की, है ना। और वन की ग्रुपिंग क्या होगी, वो केवल सिंगल सेल जाएगा उसमें, ये वाला। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन हटके है, इंपॉर्टेंट भी है। एक नया कंसेप्ट आपने सीखा कि ग्रुपिंग हम इस तरीके से भी कर सकते हैं कि एक तरफ से ओपन दूसरी तरफ जाके क्लोज कर दे। ये एंडिंग सेल्स के लिए ही बनता है, ये ध्यान रखना। अब इसमें ग्रुपिंग के अकॉर्डिंग हमें कोरस्पॉन्डिंग टर्म्स लिखनी है। पहला ग्रुप लेते हैं, ये वाला ग्रुप। इसमें अगर रो में देखिए, रो में कौन कांस्टेंट है, बी तो चेंज हुआ है तो बी को तो हम इग्नोर करेंगे क्योंकि बी प्लस बी डैश तो वन बन जाएगा। ए कांस्टेंट है तो रो से तो हमें ए वैल्यू मिली, ए की मल्टीप्लाई किसके साथ होगी, कॉलम वाली वैल्यू है सी डैश जी डैश, तो ए की multiply C dash D dash के साथ कर देंगे तो यहाँ से मिलेगा आपको A C dash D dash. पहली टर्म आ गई पहले ग्रुप के लिए। दूसरा ग्रुप लेंगे ये वाला जो यहाँ से ओपन है और यहाँ पर जाकर क्लोज है, ठीक है। इसमें जो कॉलम वाली वैल्यू है वो सी जी डैश है और जो रो वाली वैल्यू है उसको देखेंगे, रो वाली वैल्यू एक तो ये मिलेगी और एक ये मिलेगी। इसमें चेंज किस किस में आया है, ए में चेंज है क्योंकि नीचे ए लिखा है, ऊपर आपका ए डैश लिखा है, तो ए में तो चेंज है, ए को छोड़ देंगे। बी डैश ऊपर भी है और बी डैश ही नीचे है, बी हमारा सेम, बी डैश हमारा सेम रहेगा। तो रो से तो हमें मिलेगा बी डैश और कॉलम से मिलेगा हमें सी डी डैश, तो वैल्यू हमारी बनेगी मल्टीप्लाई करके B dash C D dash, जिसको हम यहाँ पर दूसरी टर्म लिख देंगे बी डैश सी डी डैश।
और जो सिंगल वाला सेल है उसके कोरस्पॉन्डिंग अगर रो देखें तो ए डैश बी और कॉलम देखें तो सी डी, तो दोनों की मल्टीप्लाई करके आएगा A dash B C D, A dash B C D. तो ये जो हमने फंक्शन लिखा है इसको नीचे लिख देंगे A C dash D dash plus B dash C D dash plus A dash B C D. और ये जो हमने फंक्शन लिखा है ए बी सी डी का, है ना, यही हमारा रिक्वायर्ड मिनिमल फॉर्म हो जाएगी for the given boolean function. Okay, तो मैंने आपको आज की इस वीडियो में sum of product form, disjunctive normal form कह लो या सम ऑफ मिन टर्म कह लो, डी एन फॉर्म कहो या एस ओ पी फॉर्म कहो, उस सब के लिए मैंने आपको k-Map से उसको मिनिमाइज करना सिखाया है, मिनिमल फॉर्म में उसको लिखना सिखाया है, ठीक है ना। अब क्वेश्चंस को करने के बाद, रूल को लिखने के बाद, अगर क्वेश्चंस आपको क्लियर हुए हैं तो रूल्स को आप पढ़िएगा, आप रूल्स की एक एक स्टेप आपको समझ में आएगी। जो मैंने वर्किंग रूल में यूज़ किया है वही सब मैंने आगे बताया है, और अगर क्वेश्चन अच्छे से आ जाएंगे तो आप नेक्स्ट वीडियो को अच्छे से समझ पाएंगे। क्योंकि अभी तक तो हमने क्या किया था कि एक्स वाई जेड डब्ल्यू की फॉर्म में हम क्वेश्चन को लेकर के चले थे। कुछ क्वेश्चन इसमें ऐसे होते हैं जिसमें हमें सेल की नंबरिंग दी होगी, हमें एक्स वाई जेड की फॉर्म में नहीं दिया होगा क्वेश्चन, हमें केवल सेल की नंबरिंग दी होगी, तो उस नंबरिंग को देखते हुए हमें वैल्यू रखनी होती है वन। और नंबरिंग का मैंने आपको ऊपर जो कंसेप्ट बताया वही कंसेप्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ, है ना।